ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आखिर कर्नाटक का नाटक हुआ ख़त्म, कांग्रेस जेडीएस हुकूमत का खात्मा। बहुत अहम खबर, कर्नाटक का नाटक अब ख़त्म हो चुका है। कर्नाटक में बीते कई दिनों से सियासी उठापटक के बीच 14 महीने पुरानी कांग्रेस जेडीएस सरकार गिर गई है। मुख्यमंत्री एचडी कुमारस्वामी यानी कि वजीर आला कुमारस्वामी असेंबली में अपना एतमाद वोट साबित नहीं कर सके। असेंबली में फ्लोर टेस्ट के दौरान हुकूमत की हिमायत में सिर्फ 99 और मुखालिफ में 105 वोट डाले गए। एतमाद वोट में जीत हासिल करने के बाद बीजेपी रुकन असेंबलियों ने विक्ट्री साइन दिखाते हुए अपनी कामयाबी का इशारा किया। एचडी कुमारस्वामी राजभवन जाकर इस्तीफा सौंप सकते हैं और अभी उन्होंने इस्तीफा देने की तैयारी शुरू भी कर दी। उनके इस्तीफे के बाद कर्नाटक के governor Vajubhai Vala BJP leader B S Yediyurappa को हुकूमत का, का कयाम की दावत दे सकते हैं। स्पीकर ने असेंबली में तमाम अराकीन को अलग अलग खड़ा कर अफसरान के रुकन असेंबली की गिनती करवाई। हुकूमत ने पहले जेडीएस कांग्रेस अराकीन की गिनती की और फिर उसके बाद मुखालिफ अराकीन को गिना गया। जान आपको इत्तला दे कि 15 बागियों बागी अराकीन ने इस्तीफे के बावजूद कांग्रेस और जेडीएस सरकार को बचाने की कोशिश कर रहे थे। पिछले कई दिनों से दोनों पार्टियों ने एतमाद वोट टालने की भरपूर कोशिश की, लेकिन बरोज़ मंगल असेंबली में वोटिंग हुई और यह दिन कुमारस्वामी हुकूमत के लिए आखिरी दिन साबित हुआ। इससे पहले एतमाद वोट पर बहस के दौरान वजीर आला एच डी कुमारस्वामी ने कहा कि मैं वोटिंग के लिए तैयार हूं। कुमारस्वामी ने कहा कि मैं खुशी खुशी यह ओहदा भी छोड़ने के लिए तैयार हूं। उन्होंने कहा कि सियासत में मैं अचानक और गैर मुतवक्का तौर पर आया था। जब असेंबली इंतखाबात के नतीजे, नतीजे मतलब 2018 में आए थे, मैं सियासत को खैरबाद करने की सोच रहा था, यानी कि सियासत को छोड़ने का उन्होंने इरादा किया था, ऐसा उनका कहना है। आज के इन आंकड़ों के खेल में हुकूमत तो गिर गई, लेकिन दोनों पार्टियों यानी जेडीएस कांग्रेस को सोचना चाहिए कि पार्टी में कारकुनान यानी कार्यकर्ता की कितनी अहमियत होती है।
किसी सोच और फिक्र को और उसकी विचारधारा को जिंदा रखने के लिए अवाम के दिलों में दस्तक देना बहुत ज़रूरी है। आज अगर कांग्रेस में की यह हालत है तो कहीं तो इनकी पॉलिसियां जिम्मेदार है। भाजपा के पास आरएसएस का कैडर है और कांग्रेस हो या जेडीएस हो या समाजवादी पार्टी हो या दिगर जो रीजनल पार्टीज हैं, उन्हें यह सोचना चाहिए कि छोटे से छोटे कारकुन यानी कि पार्टी के कार्यकर्ता की इज्जत होनी चाहिए, उसकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। वरना जिस तरह से आज कांग्रेस की हम हालत देख रहे हैं कि उन्होंने किस तरह से अपने नशे फराज देखे हैं, कांग्रेस पार्टी आज वाकई क्या भारत भारत के अंदर जिस तरह से मोदी ने एक नारा लगाया था कि कांग्रेस मुक्त भारत, क्या उसी की तरफ ही देश बढ़ रहा है, समझ में नहीं आ रहा। लेकिन कई सियासी पार्टियों ने इस तरह के नशे नशेब फराज देखे हैं। ऐसा नहीं कि अगर आज भाजपा उरूज पर है तो उसी जगह पर वो रहेगी, जवाल तो उसे भी आएगा। खुदा किसी को इख्तदार देता है तो उसे आजमाता भी है। यकीनन यह फैसला कोई भी जालिम हुकूमत इख्तदार पर बहुत ज़्यादा देर नहीं रह सकती, इसलिए कि मजलूम की आवाज़ खुदा के अर्श को हिलाती है। और फिर आज आंकड़ों के खेल ने एक और हुकूमत गिरा दी है। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है जिसमें बंदों को गिना जाता है, तोला नहीं। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।